hare moong ki recipe बनाने के लिए इसे सात से आठ घंटे के लिए भिगो दे रही हूँ। ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। अभी रात के नौ बजे हैं, सुबह तक तो ये बहुत अच्छी तरह से फूल जाएगा। पहले पानी से इसे धो लेंगे दो से तीन बार, फिर इसे भिगो देंगे। हरे मूंग के मंगोड़े जो बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं और हरा मूंग तो हमारी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है ही। इसमें विटामिन्स और एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में होते हैं। ये हमारे इम्यून सिस्टम को भी मजबूत रखता है। नमस्कार, Kalpana Chaubey Recipes में आपका स्वागत है। हरे मूंग के मंगोड़े बनाने के लिए सबसे पहले इसे एक मिक्सर की जार में डाल देंगे। इस छन्नी से ही इसका पानी छान लेती हूँ। हरे मूंग में प्रोटीन, आयरन, मैग्नीशियम और कैल्शियम पर्याप्त मात्रा में होता है। इस हरे मूंग से कई प्रकार की रेसिपीज़ बनाई जाती हैं। इसमें डाल रही हूँ स्वाद के हिसाब से हरी मिर्च, 12 से 15 लहसुन की कली, पतले कटे हुए एक से डेढ़ इंच अदरक, छोटे चम्मच से एक चम्मच काली मिर्च और एक चम्मच जीरा। इसे ग्राइंड करने के लिए पानी बहुत कम डालना है। मैं इस चम्मच से सिर्फ दो चम्मच पानी डाल रही हूँ, बस इतना ही पानी चाहिए। इसे थोड़ा सा दरदरा पीसना है, बारीक नहीं पीसना है इसे। मिक्सर को थोड़ा सा रुक रुक के चलाएंगे तो ये अच्छा दरदरा पिस जाएगा। अब इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, मसाले, इसमें सब्जी मसाला और गरम मसाला भी है। छोटे चम्मच से एक चौथाई चम्मच हींग और अजवाइन, थोड़ा इसे हाथ से मसल कर डाल देंगे। इसमें अपने स्वाद के हिसाब से लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ। हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया और स्वाद के हिसाब से नमक। अब इसे मिला लेंगे अच्छी तरह से। इसमें और कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, जैसे बेसन या चावल का आटा। अब ये mangode बनने के लिए तैयार है। इसे फ्राई करने के लिए मैं सरसों का तेल ले रही हूँ। आप और भी कोई तेल ले सकते हैं जो आप खाते हो। इसे अपने हिसाब से छोटा या बड़ा शेप में बना लेंगे और इसे गरम तेल में डाल देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे फ्राई कर लेंगे। ये हरे मूंग के mangode अपने आप में बहुत ही स्वादिष्ट और crispy होते हैं। इसे और ज़्यादा क्रंची और कुरकुरा बनाने के लिए और कुछ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। एक फॉर्क या चम्मच की सहायता से इसे पलट लेंगे और कुरकुरा होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। इसके कलर से ही पता चल जाएगा कि अब ये तैयार हो गया है। ये mangode हरे धनिया की चटनी के साथ बहुत स्वादिष्ट लगता है। हरे मूंग के कुरकुरे mangode तैयार हो गए। इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।